इस वीडियो में बात कर रहा हूँ मैं सी एच एस एल दो हज़ार उन्नीस के अपडेटेड वैकेंसी के बारे में। एस एस सी ने जो सी एच एस एल दो हज़ार उन्नीस है उसका अपडेटेड वैकेंसी डाल दिया है और ये जो वैकेंसी आपका है ये अब मान के चलिए कि ये फाइनल है और जो भी अब रिज़ल्ट आना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लगभग ख़त्म होने वाला है और जो रिज़ल्ट आएगा वो मान के चलो कि इसी के बेसिस पर अब आना है, राइट ना। इसमें अब ऐड होना है ना अब और कम होना है, इसी को लेके आप चल सकते हो। पहले क्या होता था कि एसएससी जो अपना वैकेंसी है या तो पहले ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के पहले ही पोस्ट अगर कुछ ऐड होती है तो डाल देती थी, तो लोगों को थोड़ा आइडिया लग जाता था। लेकिन इस बार क्या है कि इन्होंने एंड में दिया है, जैसे लबासना वाला पोस्ट जब हमने आरटीआई लगाया तब मालूम चला उसके बारे में। लेकिन जो है जो पोस्टें हैं इसी को लेके आगे बढ़ना है आपको। वैकेंसी कम हुई है जो आया है आपका, एक भी वैकेंसी कम होना ये बहुत ही टेंशन की बात रहती है, क्योंकि इस टाइम पर जिस तरह का चल रहा है और इतना इंतज़ार करने के बाद कुछ लोग अगर बाहर होते हैं जैसे कट ऑफ के पास जो रहते हैं तो यार ये बहुत ही चिंता का विषय है। कम से कम वैकेंसी नहीं दे रहे हो वो कोई बात नहीं है, लेकिन जो वैकेंसी है उसको ही रखना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। चलिए हम बात करते हैं कितना कितना वैकेंसी कम हुआ है। टोटल 71 वैकेंसी कम हुई है, राइट। चार हज़ार छः सौ चौरासी वैकेंसी निकाला गया है, जिसमें से पहले की तुलना में इकहत्तर वैकेंसी कम है। आप देख सकते हो कि बाईस सौ छियानवे अभी है यूआर का, और नीचे मैंने लिख दिया है कि पहले कितनी वैकेंसी थी, जो टेंटेटिव वैकेंसी चार्ट था जिसको देखकर हम लोग पोस्ट प्रेफरेंस भर रहे थे, उससे आप कंपेयर करोगे तो चौंतीस सीटें कम हैं यूआर के अंदर, ओबीसी के अंदर बीस सीटें कम है, ईडब्ल्यूएस में पाँच, एससी के अंदर एक, एसटी के अंदर ग्यारह का चेंजेस है, राइट, और एक्स सर्विसमैन के अंदर सात सीटें। तो जब वैकेंसी कम होती है तो डेफिनेटली जो लोग बाउंड्री पर होते हैं, जिनके नंबर कम होते हैं, और बहुत सारे लोग हैं ऐसे, थोड़ा उनके लिए चिंता और बढ़ जाता है। एक तो सी जी एल उन्नीस का रिज़ल्ट नहीं आया तो बहुत सारे लोगों ने डी वी करवा दिया। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मैंने पूरा कवर किया है सी एच एस एल दो हज़ार उन्नीस का। बहुत सारे लोग मुझसे पेड सर्विस में जुड़े रहे, बहुत सारे लोगों का मैंने ऐसे भी कमेंट का रिप्लाई करा, बहुत सारे लोग टेलीग्राम पर भी थे। तो कौन सी पोस्ट भरी गई, क्या हुआ, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स को लेकर के इशू रहा, कट ऑफ का क्या आइडिया लगा सकते हैं, ये सब कुछ कंपाइल करके कल या परसों में एक वीडियो आपको मिल जाएगा, उससे थोड़ा आइडिया आपको लग जाएगा और आगे आने वाले जो लोग भी हैं उनको भी थोड़ा इससे हेल्प मिलेगा। तो चैनल पे बने रहना, सब्सक्राइब करके रखिएगा आप। मैं बहुत जल्दी वो पूरा कंबाइंड करके सब कुछ जो कुछ भी हुआ है, जितने लोगों से जो जो बातें हुई हैं, लोगों ने क्या पोस्ट रखा है, किसके कितने नंबर थे और क्या उन्होंने किस पोस्ट को ज़्यादा भरा गया, किसकी कट ऑफ ऊपर उठेगी, किसकी नीचे गिर सकती है, ये सब मैं आप तक पहुँचाऊँगा। अब हम बात कर लेते हैं सबसे पहले कि ये है अपडेटेड वैकेंसी चार्ट जो एसएससी ने आज दिया है अट्ठाईस तारीख को। आप तक ये पहुँच गया होगा, अगर नहीं पहुँचा है, कई लोग मैसेज करके पूछ रहे हैं मुझसे कि सर ये तो जैसे मुझसे मांगा तो मैंने भेज दिया, लेकिन लोग कह रहे हैं कि हम कहाँ देख सकते हैं इसको। तो अगर आप ये देखना चाहते हो तो टाइप करिएगा S S C dot N I C dot in. ये साइट से तो आप बहुत ज़्यादा वाकिफ़ हो गए और हर एक बंदा जो एस एस सी का तैयारी या एस एस सी का एग्ज़ाम से जुड़ा होता है वो ये साइट ज़रूर जानता है। तो जब आप ये साइट खोलोगे तो यहाँ पर एक कैंडिडेट कॉर्नर करके आता है। बहुत सारे लोग हैं जिनको ये सब चीज़ें नहीं पता रहती है, बस ये सर्कुलेट होता रहता है व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह में या फिर टेलीग्राम चैनल पे, तो लोगों को मिल जाता है, लेकिन ये खुद नहीं पा पाते। तो कैंडिडेट कॉर्नर पर जब क्लिक करोगे एक लिस्ट खुल के आएगी और यहाँ पर एक आपको टेंटेटिव वैकेंसी का दिखेगा, है ना, जो मैंने अभी मार्क करा है। और इस पर जब आप क्लिक करोगे तो आप पहुँच जाओगे, कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा, आपको दिखेगा। यहाँ पर आप सी जी एल का देख सकते हो, सी एच एस एल का, और ये एस एस सी ने आज जो अपलोड किया है वो देख सकते हो आप यहाँ पर कि आपको मिल जाएगा अपडेटेड, राइट। आप इस पर क्लिक करके ऊपर वाला जो है आपका ये देख सकते हो, उस पर न्यू का लिख के आ रहा है देखो यहाँ पर, तो आपको मिल जाएगा कि क्या है स्टेटस और कितनी सीटें हैं। तो अब ये मान के चलिए कि यही है, इसी के बेसिस पर आएगा। रिज़ल्ट का कब उम्मीद हम कर सकते हैं, रिज़ल्ट की हम उम्मीद कर सकते हैं। देखा गया है सी जी एल 2018 का जब देखा गया था तो उसमें उन्होंने एक महीना दस दिन का टाइम लिया था। जब 20 तारीख को ख़त्म हुआ था, 20 सितंबर फरवरी को ख़त्म हुआ था डीवी, सितंबर कह रहा हूँ मैं, फरवरी को, 20 फरवरी को ख़त्म हुआ था और 1 अप्रैल को आ गया था, एक महीना 10 दिन में निकाल दिया था। लेकिन आप मान के चलो डेढ़ महीने का आप टाइम ले सकते हो, डेढ़ से दो महीने का वर्स्ट टू वर्स्ट केस में। आरटीआई लगा दी गई है कि रिज़ल्ट कब आना है, डेट अगर देते हैं तो अच्छी बात है, वरना मेरे जहाँ तक समझ है कि जैसे ही डीवी ख़त्म होगा तो रिज़ल्ट का कैलेंडर अपडेट होके आ जाएगा। तो ज़्यादा वक्त नहीं है आपको ये फाइनल रिज़ल्ट मिलने में, तब तक आपका बीच में सी जी एल इक्कीस का टीयर वन का एग्ज़ाम हो रहा होगा। अब हम बात कर लेते हैं कि कट ऑफ पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। वैकेंसी कम होकर देखते हुए यार बहुत ज़्यादा निराशा हाथ लगती है। आप सोचिए कि वो इकहत्तर सीटें अगर होती तो इकहत्तर बच्चों की लाइफ बदल जाती, पूरी जॉब लगने पूरी कहानी बदल जाती है, समझ रहे हो आप। एक सीट भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल रखता है। लेकिन अगर हम देखें वैकेंसी कम किस में किस में हुआ है तो O B C, you are और एस टी के अंदर देखो तो वैकेंसी थोड़ा दिख रही ज़्यादा। तो यार एक चीज़ जान लो आप कि इस बार जो नॉर्मलाइजेशन जब से आया है तो नंबर ऑफ़ स्टूडेंट पॉइंट के अंदर भी ज़्यादा होने लगे, राइट। पहले आपका point two five, point five, seven five और जीरो जीरो, मतलब जब नॉर्मलाइजेशन नहीं था तो एक नंबर के बीच में चार वो रहते थे, एक मतलब वन और टू के बीच में। लेकिन अब आपका नॉर्मलाइजेशन में नंबर ऑफ़ कैंडिडेट ज़्यादा होते हैं, इस वजह से जो मार्क्स का जो कट ऑफ मार्क्स का जो डिफरेंस होगा वो पॉइंट टू से पॉइंट थ्री देख सकते हो। इसके बीच में जो नंबर ऑफ़ वैकेंसी कम की है एसएससी ने वो इस, इतने स्टूडेंट कवर हो जाएंगे, राइट। जैसे चौंतीस कैंडिडेट कम हुए हैं यूआर के अंदर, तो चौंतीस candidate point two point point one के अंदर आ जाएंगे। आप पचास नंबर तक का लगा सकते हो।
तो मेरे हिसाब से पॉइंट टू तक तक का पॉइंट टू से पॉइंट थ्री तक का डिफरेंस रहेगा। ओबीसी के अंदर आप मान सकते हो कि पॉइंट वन से पॉइंट टू का। और देखो, ज़्यादातर लोगों ने डीवी करवाया है, मैं आपको फिर बता देता हूँ। लगभग 90 परसेंट से ज़्यादा लोग डीवी में प्रेजेंट रहे हैं आपका, राइट। तो ये भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट डालने वाला है, राइट। ये चीज़ ध्यान रखने वाली है। तो कट ऑफ पे बहुत ज़्यादा नहीं, पॉइंट पॉइंट का अंतर है, लेकिन वही है कि ये ग्यारह लोग छूटेंगे एसटी के अंदर, ये चौंतीस लोग छूटेंगे जनरल के अंदर, इन लोगों को जॉब मिल सकती थी। तो वही जो लोग बॉर्डर पे रह रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा खतरा तो अब है। कंटिन्यू करते रहिए प्रिपरेशन, मैं आपको फिर बोल रहा हूँ। और मैं आपको एक चीज़ फिर बता देता हूँ कि सी सी एच एस एल दो हज़ार उन्नीस में जो जो दिक्कतें आई हैं उनको ज़रूर नोट करके रखिए आप। बहुत सारे इशू आए, जैसे ओ बी सी का और ई डब्ल्यू एस का इशू आया, नया चीज़ है आपका, तो ये आपको थोड़ा ध्यान रखने की ज़रूरत है। पोस्ट का क्या डिटेल रहा है, क्या भरा गया, क्या नहीं भरा गया, कौन-कौन सी चीज़ें लोगों ने ध्यान रखी, क्या चीज़ का आप चल रहा है ट्रेंड बहुत ज़्यादा। पिछले 2018 से अगर हम बात करें, जब से सी जी एल अठारह का जब से भर्ती है, क्योंकि सत्रह में केस हो गया था तब से चीज़ें रुकी हुई थी, तो बहुत चीज़ें चेंज हुई है, मेंटालिटी लोगों की चेंज हुई है पोस्ट भरने में, और आगे भी क्या रह सकता है आपको थोड़ा इसका एग्जैक्ट आइडिया लग जाएगा। कट ऑफ का भी मैं देखूंगा तो एक आइडिया लग जाएगा, लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ कट ऑफ पे चिंता न करते हुए आप प्रिपरेशन आगे कंटिन्यू रखिए। सी जी एल दो हज़ार इक्कीस का बहुत अच्छा मौका आपके पास है और अभी इसके रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट में डेढ़ से दो महीने का टाइम रहेगा, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, ओबीसी का जिनका भी आ, बोला गया था इकतीस तारीख तक का, अगर किसका किसका, कुछ लोगों के मैसेज आ रहे हैं कि सर हमने मैनुअली लिखवा लिया है, लेके जा रहे हैं, अब क्या स्टेटस है आप ज़रूर कमेंट में लिखिएगा ताकि सभी लोगों तक बात पहुंचे कि क्या हुआ, और जिनका मैनुअल वो प्रोविजनल दिया हुआ था और मैनुअली लेके गए या तहसील में बात किया तो कुछ उसका रिज़ल्ट आया कि नहीं आया। ठीक है, कोई डाउट है, कोई सवाल है, पेड सर्विस अभी चल रही है, दो दिन बचा हुआ है, जिसको ज्वाइन करना है ले सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे दिया हुआ है। और बाकी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा यूट्यूब के, और टेलीग्राम पे मुझे मैसेज कर दीजिएगा।